यूजर डिफाइन फंक्शन को डिफाइन करना और उसको काम में लेना तो हमें एक प्रोग्राम से शुरुआत करते हैं जो एक इंटीजर नम्मर का स्क्वेर प्रेंट करता है एक इंटीजर का वाग गयात करता है सिंपल सी प्रोग्राम देखें तो उसमें एक integer a डिकलेर किया है उसको read किया और बाद में उसका square मतलब a star a a यह दी integer डिकलेर किया है तो उसके साथ में a star a को print कर दिया यह उस number a का जो हम input में देंगे उसका square print कर देगा अब हम इसमें कुछ changes करते हैं जहां include studio.h लिकला है उसके बाद में और int main से पहले हम insert करते हैं एक prototype function नीचे जहां main function का end हो चुका है उसके बाद में जो prototype function insert किया है उसकी body मतलब उसमें क्या करना है वो लिख देते हैं और जहां a star a लिका है उस जगह पे उस function को उस जगह से रिफलेस कर देते हैं इसके लिए यह तीन बदलाव हम कर रहे हैं मतलब एक function square prototype की रूप में यहां पर insert किया है मतलब int int मतलब यह function किस तरह की value return करे है मतलब यह main function में जहां यहां किस function को call किया है इसको लिखा गया है किस तरह का number print करना है integer करना है float करना है double करना है वो नाम लिख दिया उसके बाद में function का नाम और बाद में parenthesis में इसमें कितने input arguments हैं उनका data type लिख दिया यहां a की input है जो की integer है इसलिए int लिख दिया और semicolon नीचे उस function के अंदर क्या कर रहे है तो उस function के अंदर जैसा prototype में लिखा वैसा लेकिन यह argument का variable name दे दिया जो की यहां पर हमने x दिया है नीचे करना क्या है तो return x star x हम x का square भेज रहे हैं मतलब यहां लिख दिया return x star x और जहां a star a लिखा था वहाँ square और parenthesis में argument के रूप में a लिख दिया अब हम इसको compile और run करके देख लेते हैं तो compile और run करने के लिए पहले हम देखते हैं यह program तो यह इस में program में comment है बाद में program stdi.h include किया है prototype function दिया गया है बाद main function में a को declare किया एक को read किया उसके बाद med square function को call किया है जो value return करेगा उसको हम print कर रहे है उसके बाद med square function है जो x star x return कर रहा है अब हम इस function को इस program को compile and run कर लेते हैं इसको जब हम compile करते हैं तो यह successfully compile हो गया है और बाद में run करते हैं तो एक integer मांग रहा है integer value जैसे 5 दिया तो यह 5 squared is 25 print कर रहा है हम 10 देते हैं 10 square is 100 print कर रहा है हम 123 देते हैं तो 123 का square 15129 print कर रहा है इस तरह से अब हम इसको जो man body है उस पर focus करते हैं तो int square bracket में int x और बाद में curly braces में return x star x इस पर focus करते हैं और इसको समझते हैं इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं पहले हमने जो curly braces है मतलब man body है उसके अंदर हमने int y लिखा फिर y equal to x star x लिखा और बाद में return y लिख दिया तो यहां पर यह कोई भी function है उसका general format होता है वो क्या होता है वो बता देते हैं तो उसमें general format होता है return value type function name बाद में parenthesis में छोटे cost के अंदर parameter list और बाद में curly braces में definitions and statements मतलब return data type मतलब यह function जहां काम में लिया जा रहा है वहां किस तरह की value चाहिए में integer चाहिए, float चाहिए, double चाहिए, character चाहिए वह है return data type, return value type तो वो यहां पर है integer तो हमने int लिख दिया बाद में function name function का नाम क्या है तो अब मारे यहां function का नाम है square हमने square लिख दिया बाद में parenthesis parenthesis के अंदर parameter list parameter list में मतलब input arguments अपने यह input argument x है एक variable है जिसका square निकालना है तो input के रूप में int x और बाद में curly braces start curly braces यहां new line में भी start कर सकते है बाद में आते हैं definitions तो हमने यह definition दे दी int y, y equal to x star x y क्या एक integer है और उसकी value क्या है x का square है यह definitions यह statements जो भी हैं वो लिख दिये end में return y जो value हमें बेज नहीं है वो value है उसको return कर दिया और curly braces off इस तरह से हम एक ही program को चार तरह से एक function को चार बागों में बाढ़ देते हैं वो चार कौन-कौन से हैं तो एक है no return value no input parameter मतलब यहां return value type लिखा है यहां पर हम लिखेंगे void void कोई return value नहीं करेगा मतलब उस function में उस जाएसे पिछले function में हमने return square किया है वैसा इस में नहीं करेंगे और यहां input parameter list है वो भी खाली रहेगी मतलब parenthesis के अंदर कुछ नहीं लिखा होगा या हम void लिख देंगे दूसरा है no return value just input parameters मतलब function है वो कुछ भी return नहीं करेगा उसमें शिरफ input parameters होंगे उसके आदार पर वो कुछ काम करेगा लेकिन return नहीं करेगा हम जहां भी function को use call कर रहे है use कर रहे है वहां पर कोई value नहीं जाएगी तीसरा है only return value no input parameters मतलब function अपने आप से कोई value return करेगा लेकिन हम input parameter list है parenthesis के अंदर कुछ भी नहीं लिखेंगे avoid लिखेंगे और चोता है both return value as well as input parameters मतलब input में परामेटर होंगे return value भी करेगा हम fourth type का function देख चुके हैं अब बाकी type के functions देखते हैं तो हम देखते हैं यह एक program है जिसको हम देखते हैं समझते हैं कोशिश करते हैं तो यहां चार functions prototype functions है पहला है इनस जिसमें कोई input parameter नहीं है कोई input parameter नहीं है और nothing return type कुछ भी यह return type नहीं है दोनों जिगा वाइड लिखा है दूसरा है print value print value में एक input parameter है लेकिन यह return कुछ नहीं कर रहा है तीसरा है read value जो return एक integer करेगा लेकिन input में कोई parameter नहीं है और चोता है square जिसमें एक input parameter integer है और वो integer ही return कर रहा है main function में हम जाते हैं तो main function में हम सारे functions को call करते हैं इसके लिए सबसे पहले हमने int a और as declare किया है उसके बाद में ins function को call कर रहा है जिसको कोई input नहीं है कोई return नहीं है बाद में हम a equal to read value function को call कर रहा है read value function जिसका कोई input नहीं है लेकिन integer type return करेगा उसको call करते हूं और वो जो value return करेगा वो हम यह a को assign कर देंगे next है square, square को call किया है इसमें a की value input में दे रहे हैं और यह उसके अवज में a value return भी कर रहा है तो हम square function में a पिछला value a की थी वो input में देंगे वो उस value से कुछ के connection करके कुछ ही return करेगा वो हम s को assign कर रहे हैं बाद में हम print value function को call कर रहे हैं जिसमें s की value वो input में दे रहे हैं और वो function कुछ भी return नहीं कर रहा है हम इन functions को देखते हैं तो INS function जो है जिसमें कोई input नहीं है, कोई output नहीं है वो print करेगा एक print statement है उसमें और वो print value है give an integer मतलब वो एक prompt है just वो वैसा ही print करेगा जब भी उस function को call किया जाएगा print value जो function है उसमें एक input है integer और ये क्या करेगा ये print करेगा squared of given value is और उस value x को print कर देगा read value function return करेगा input कुछ नहीं लेगा तो ये क्या कर रहा है ये इसमें एक integer x नाम का variable declare किया गया है उस x को read किया है terminal से और return कर दिया मतलब यहाँ पर x की value print होगी जब भी हम इस function को call करेंगे read होगी x की value और उस वो return होगी मतलब यहाँ पर x की value ही read and return होगी और बाद में square तो square में हम पहले भी देख चुके हैं एक value input है उसका square करता है और उसको return कर देता है अब हम इस प्रोग्राम को compile and run करके देखते हैं compile किया successfully compile हो गया है run किया तो सबसे पहले ins function को call किया था जो print कर रहा given integer अब हम को integer value देंगे उसके लिए read value function को call किया गया है जो उस value को read करेगा और main function में return करेगा जो हम यह value देते हैं जैसे हमने 7 दिया तो यह read value ने read किया main function को बेजा main function ने इस value को a को assign किया a है वो इस value को square function को बेजेगा वो square function उसका square करके 49 बनाएगा वो 49s को बेजे जाएगा और as print value function को call करेगा print value function उस 49 को print कर देगा और यह सारा काम हो गया अब हम यह जो काम हो रहे हैं इनको एक एक करके समझने ही कोशिस करते हैं तो void INS यह सारे वो functions है चारों तरह के functions हैं जो अभी हमने एक्जामपल में देखे इन में सबसे पहले है return value type तो चारों functions में दो में return type void है मतलब यह function का नाम है उससे पहले void लिकावा है इसलिए कुछ return नहीं करेंगे और दो में int लिकावा है मतलब यह दुनों integer return करेंगे जो function की body में हमने लिक भी रखा है return x या return y जो भी return कर रहा है वो integer है तो इस तरह से कोई function जब return करता है कुछ तो हम उसको क्या value return करनी है उस तरह का उस function को declaration में दे देते है return value type और उसके बाद में यह दे कुछ return नहीं करता है तो हम क्या लिखते है वोइड लिखते है नेक्स टैप function name तो यहां चारो functions की नाम है जो valid identifier होने चीए है valid identifier का क्या मतलब है कि इनके जो नाम है उनमें variable name में यह alphabet कोई digit या underscore ही include कर सकते हैं इसके अलाव कुछ नहीं होना चाहिए उसमें भी digit इसका starting character नहीं होना चाहिए starting character digit नहीं होना चाहिए मतलब underscore या alphabet हो सकता है जैसे इसमें starting i है print value में p है, read value में r है, square में s है उसके आगे हम integer कोई number दे सकते हैं हम underscore लगा सकते हैं कोई भी alphabet लगा सकते हैं यह वो है valid identifier function की parameter list में यह दी हमने जैसे दो functions in input में parameter है int x square और print value में तो हमने parameter list दी एक सी ज़्यादा होते तो कोमा लगा के सारे दे देते लेकिन यह कोई parameter input नहीं है तो हम इसको खाली चोड़ सकते है parenthesis को या वो ही लिख सकते हैं खाली खाली अँंफे है नहीं है तो खाली है अनुरम ंदिये वे चलाव यहां यह fine